हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स आज मैं उन कैंडिडेट्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आया हूँ जिन कैंडिडेट्स ने Assistant Information Officers के लिए फॉर्म भरे थे। तो यहाँ पर मैं दो चीज़ें लेके आया हूँ, एक तो मार्किंग का पैटर्न यानी पॉइंट्स का जो पैटर्न है वो क्या होगा, और दूसरा उनका Syllabus क्या होगा वो मैं आपके लिए लेके आया हूँ। तो सबसे पहले मैं बात करने जा रहा हूँ मार्किंग का पैटर्न क्या होगा। तो यहाँ पर सबसे पहले ग्रेजुएशन के लिए आपको मिलेंगे थर्टी मार्क्स या थर्टी पॉइंट्स, और इसी तरह डिप्लोमा इन जर्नलिज्म के लिए आपको टेन मार्क्स मिलेंगे, ग्रेजुएशन इन जर्नलिज्म के लिए आपको फोर्टी मार्क्स मिलेंगे, और मास्टर्स डिग्री इन जर्नलिज्म के लिए आपको फिफ्टीन मार्क्स मिलेंगे। और इसी तरह history as one of the subject in graduation के लिए फाइव पॉइंट्स या फाइव मार्क्स होंगे, और एप्टीट्यूड के लिए होंगे बीस मार्क्स, और इंटरव्यू के लिए होंगे बीस मार्क्स। दोस्तों इसके बाद मैं आपको Syllabus बताऊंगा कि Assistant Information Officer का Syllabus वो क्या है, तो वो हम चेक कर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि टोटल मार्क्स हंड्रेड होंगे और टाइम जो होगा वो आपको दो घंटे दिए जाएंगे। और इसके बाद अब हम देखेंगे कि Syllabus क्या है। तो यहाँ पर आप देखिए सबसे पहले जो Syllabus है उसमें आपका पार्ट वन है जिसको आपको सिक्सटी मार्क्स मिलेंगे, और यहाँ पर राइटिंग असेसमेंट होगा। सबसे पहले आपको रिपोर्ट राइटिंग होगी, उसके बाद प्रेस रिलीज राइटिंग होगी, फीचर राइटिंग होगी, एडिटोरियल होगा, इसके बाद translation English to Urdu, Hindi और वाइस वर्सा, इसके बाद एडिटिंग स्किल्स होंगे। और जो दूसरा होगा इसके बाद पार्ट बी फोर्टी मार्क्स का होगा और इसमें इंग्लिश लैंग्वेज से रिलेटेड Syllabus है। यहाँ पर sentence arrangement, shuffling of sentence parts, दूसरा होगा sentence completion, one word substitution, idioms and phrases होगा, उसके बाद kinds of sentences, simple, compound and complex sentences होंगे, उसके बाद एक्टिव पैसिव होगा, उसके बाद एंटोनिम्स एंड सिनोनिम्स होगा, fill in the blanks and use the articles होगा, और उसके बाद डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट होगा। तीसरा और इम्पोर्टेंट पार्ट होगा जनरल अवेयरनेस या जनरल नॉलेज का। उसमें सबसे पहले होंगे current affairs, Indian history, scientific research, Indian culture, Indian polity, foreign affairs, sports, Indian economy, और उसके बाद Jammu and Kashmir history, culture, economy and geography. तो दोस्तों ये था Assistant Information Officers के लिए Syllabus।
यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये जो जनरल अवेयरनेस का पोर्शन है, ये आपको मेरी वीडियो से मैक्सिमम आप चेक कर सकते हैं, क्योंकि हमने इस पे बहुत सारे वीडियोस बनाए हैं जिनमें history of Jammu and Kashmir, culture of Jammu and Kashmir, geography of Jammu and Kashmir, Indian Indian economy, Indian polity, Indian culture, Indian history और करंट अफेयर्स, ये सारे सेक्शंस आपको यहाँ से मिलेंगे, यानी मेरे वीडियो से मिलेंगे। तो दोस्तों आई होप कि आपको वीडियो और इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी, और अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें अपने दोस्तों के साथ, और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें डेली वीडियोस और अपडेट्स के लिए। तो दोस्तों मिलते हैं कल एक नए वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।